नमस्कार MP news cast में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दीप्ति भटनागर। आइए शुरुआत करते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों के साथ।
एसीसी दिशा सेंटर कैमोर के नवीन भवन का कटनी कलेक्टर श्री प्रियंक मिश्रा के हाथों किया गया उद्घाटन, साथ ही जल संरक्षण संरचनाओं का किया गया निरीक्षण एवं भूमि पूजन। एसीसी डायरेक्टर प्लांट के निर्देशन एवं एसीसी ट्रस्ट कैमोर प्रमुख श्रीमती एनेट एफ विश्वास के मार्गदर्शन में क्षेत्रीय युवाओं के कौशल प्रशिक्षण हेतु कैमोर में एसीसी दिशा सेंटर संचालित है। उक्त केंद्र के नए भवन का उद्घाटन आज जिलाधीश श्री प्रियंक मिश्रा के करकमलों द्वारा डायरेक्टर प्लांट की उपस्थिति में किया गया। उक्त अवसर पर नगर परिषद अध्यक्षा श्रीमती मनीषा अजय शर्मा, उपाध्यक्ष श्री संतोष केवट, पूर्व उपाध्यक्ष श्री अजय शर्मा, एसीसी कैमोर प्लांट से श्री आसित पुरोई, श्री नीरज सिंह, श्री अमिताभ राजन, श्री विंस्टन जी एवं श्री राजीव दुबे प्रमुख रूप से उपस्थित रहे। जिला कलेक्टर द्वारा दिशा सेंटर में संचालित समस्त कौशल प्रशिक्षण व स्वरोजगार प्रशिक्षण से जुड़े केंद्रों का भ्रमण किया गया। साथ ही प्रशिक्षणार्थियों से वार्तालाप भी हुई। दिशा सेंटर के नए भवन में रूरल बीपीओ प्रोजेक्ट एवं डोमेस्टिक इलेक्ट्रीशियन कोर्स संचालित किया जा रहा है, जिस हेतु एसीसी ट्रस्ट द्वारा संपूर्ण लैब का सेटअप किया गया है। स्थानीय युवतियों के द्वारा उनके गृह नगर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ई बिजनेस और ई कॉमर्स पर कार्य करते देख मुख्य अतिथि बहुत प्रसन्न हुए एवं इस अनुपम पहल की अत्यंत सराहना की। सीएसआर हेड एनेट एफ विश्वास ने बताया कि रूरल बीपीओ प्रोजेक्ट का विस्तार आगामी माह तक लगभग 50 युवतियों के साथ एवं आगामी वर्ष में 100 युवतियों के साथ प्रस्तावित है। यह सुनकर कलेक्टर सर द्वारा इस तरह की परियोजना का संचालन जिला स्तर पर भी करने का प्रस्ताव किया गया, जिसमें कटनी शहरी क्षेत्र के भी बच्चे लाभान्वित हो सकेंगे। महिला स्वसहायता समूह द्वारा निर्मित उत्पादों के स्टॉल का भी अवलोकन मुख्य अतिथियों द्वारा किया गया, जिनमें विशेष रूप से बांस हस्तशिल्प उत्पादों की सराहना की एवं उसके मार्केटिंग और विस्तार पर कई महत्वपूर्ण सुझाव दिए। एसीसी एस आर परियोजना के अंतर्गत संचालित digital bus HP world on wheels का अवलोकन किया एवं उसके बहुआयामी प्रयोग को समझते हुए बस को प्रत्येक ब्लॉक के चयनित सी एम राई स्कूलों में भेजकर विद्यार्थियों को डिजिटल एजुकेशन से जोड़ने का सुझाव भी दिया गया। तत्पश्चात एसीसी ट्रस्ट द्वारा जल संरक्षण एवं संवर्धन की दिशा में किए जा रहे कार्यों के संबंध में जानकारी ली, साथ ही दो प्रगतिशील कार्यों का अवलोकन किया, जिनमें कैमोर के पनिहाई धाम से जुड़े पहाड़ी क्षेत्र में किए गए जल संरक्षण कार्यों का निरीक्षण किया गया, जिनमें 27 लूज बोल्डर एवं चार गेबियन स्ट्रक्चर शामिल हैं। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत ग्राम पंचायत अमेहटा में एसीसी ट्रस्ट कैमोर द्वारा पुराने तालाब का गहरीकरण कार्य किया गया है, जिसमें कि लगभग तेरह हजार क्यूबिक मीटर से अधिक पानी संरक्षित किया जाने का प्रावधान है। साथ ही इसी तालाब के नजदीक पहाड़ी क्षेत्र से बह रहे पानी को संरक्षित करने हेतु अर्दन चेक डैम और वेस्ट वेयर निर्माण कार्य प्रस्तावित है, जिससे तीस हजार घन मीटर पानी संरक्षित किया जाना संभावित है।
इस कार्य का भूमि पूजन भी जिला कलेक्टर कटनी द्वारा director plant Shri K R Reddy की उपस्थिति में किया गया। एसीसी सीएसआर द्वारा विभिन्न परियोजनाओं के माध्यम से किए जा रहे समस्त कार्यों की कलेक्टर द्वारा सराहना की। इस कार्यक्रम को पूर्ण रूप से सफल बनाने में एसीसी ट्रस्ट टीम के साथ सहयोगी संस्थान बायफ, जनमंगल संस्थान, मानव जीवन विकास समिति, नाद गुंजन कला परिषद की मुख्य भूमिका रही है।
स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स और एसडीआरएफ वाले वो लोग करते हैं। और एक होता है कि कॉमन पब्लिक को क्या ऐसी बेसिक फ़र्स्ट एड की ट्रेनिंग हम दे सकें, जैसे सीपीआर होता है, जैसे किसी को वो हो गया और कोई गिर गया, किसी को खून मिल गया, जो एक्सीडेंट्स में जो गोल्डन आवर होता है जिसमें लोगों की डेथ हो जाती है, क्योंकि ये काम तो ये पीपी का और प्रोटेक्ट उसका ही है। ये ऐसी ट्रेनिंग हम स्पॉन्सर कर दें अगर अगर यहाँ पे दो चार लोग सिखाने वाले हैं, हम बीस का बैच, पच्चीस का बैच, हम अपने ही एम्प्लॉयज़ को ट्रेन करना चाहते हैं, अपने पटवारी को, अपने आरआई को, जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स होते हैं। अभी मैं कहीं का देख रहा था कि किसी आ, मतलब पुलिस ने ही कोई ऐसे गिरा और सीपीआर करके उसकी जान बचा दी।
करेक्ट।
तो ये सब तो बेसिक फ़र्स्ट एड की टेक्निक सिर्फ़ आप लोगों के करिकुलम में भी होती है। भाई कोई एम्प्लॉय है, गिर गया, पैर कट गया, तो करना क्या है, क्या करना है।
तो रिफ्रेशर ट्रेनिंग और बीच बीच में कोर्सेज वगैरह।
सर इसमें अगर आउट ऑफ गवर्नमेंट पर।